देखो तुमने सोलर पावर से चलने वाली बहुत सी मशीने देखी होंगी पर मेरे भाई हमारे इस अर्थ पर एक ऐसा क्रियेइचर भी है जो सोलर पावर से चलता है और ये समुद्र की गहरायों में पाया जाता है अब तुम ये सोच रहे होगे की अबे जब समुद्र की गहराई में सूरज की रोशनी जाती ही नहीं है तो इस साले को सोलर एनरजी क्या इसके गान से मिलती है देखो इसको solar energy मिलती कैसे है और ये क्या है आओ इसके बारे में जानते है देखो इस मेहरान करने वाली खासियत के साथ साथ यह बेहत सुन्दर भी है हम बात कर रहे leaf sheep की जिसे सी स्लग भी कहते हैं इनका scientific नाम कॉस्टसियला को शिमाई है इसका रंग बिल्कुल algae की तरह ही ह ये भी photosynthesis यानी प्रकाश संचलेशन के जरिये energy हासिल करता है जिसे kleptoplasty कहा जाता है देखने में यह बहुत छोटा सा किसी पेड़ पौधे के पत्ती के सनरचना का बना होता है और यही ability इसे बाकी सभी creatures से अलग बनाती है और ये देखने में किसी रेगिस्तानी पौधे की तरह लगते है सुनने में अजीब है लेकिन ये creature solar power से चलता है जो दुनिया का कोई दूसरा creature नहीं कर सकता है